जो तिस एक विज्ञान है और इसे गहराई से समझा जाए तो जीवन में बदलाव संभव है तो आईए मैं करूंगी आपकी हर समस्या का समाधा समबर को उत्पन ना एका दशी बनाई जाएगी अब बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं इस सब्था की ग्रह गोचर की इस्तति का हाल सबसे पहले बात करते हैं गुरू की जो की इस सब्था मेश राशी जो कि उनकी अतिमित्र राशी उसमें विराजमान रहेंगे वही केतू और चंद्र की यूती इस सब्था हमें कन्या राशी में देखने को मिलेगी शुक्र और चंद्र की यूती हमें तुला राशी में इस सब्था देखने को मिलेगी व्रशिक राशी में मंगल और सूर्य दोनों यूती करके विराजमान रहेंगे बुद्ध धनू राशी में विराजमान रहेंगे और शनी अपनी मूल त्रिकोन की राशी कुम में विराजमान रहेंगे राहू मीन राशी में गोचर प्रमन करेंगे चंद्रमा इस सब्ता तीन राशियाँ सीन, कन्या और तुला इनतीन राशियों इन गोचर ध्रमन करते होए दिखाई देंगे तो इस सब्ता के इन ग्रह गोचर की इस्ततियों का क्या effect आपको अपने सब्ता पर देखने को मिलेगा उसके बारे में जान लेते हैं शुरू करते हैं सप्ता का साप्ताइक राशिफल और आज मैं आपको बताने वाली हूँ धन प्राप्ति के लिए कुछ विशेश दान पुन्य से सम्मंदित उपाए तो वीडियो के अंतक मेरे साथ बने रहे हैं शुरुआत करते हैं प्रथम राशी यानी मेश रासी से सप्ता की शुरुआत आपके लिए बहुत ही विशेश रहने वाली है कुछ कारिया आपके दुरुत गती संपन होते हुए दिखाई देंगे करियर में आरे ही बादा हैं समाप्त होगी भाई बैनों का साथ और सयोग मिलेगा संतान की तरफ से सुपसमाचारों से बरा सप्ता का प्रारंब रहेगा इस समय शात्रों को मनवांचित परणामों की प्राप्ति होती हुए दिखाई देगी तो सप्ता की शुरुआत आपक को फेस करनी पड़ सकती है महीं आपके शत्रूं की संख्या में भी व्रती होगी और इस समय कोई भी कारिय आपके आसानी से संपन नहीं होंगे इसलिए नए कारिय की शुरुआत से आपको इस समय बचना चाहिए सब्ता का एंड आते आते समस्याय थोड़ी सी कम होती हुई द काम करेगा मेश राशी के जातको को धन में व्रदी के लिए चने की दाल सोना और खल्दी और बेसन का दान करना चाहिए आपका शुबरंग रहेगा लाल शुबंग रहेगा एक और शुब दिशा रहेगी पश्चिम दिशा अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं व् बहुत जादा एक बचट बनाकर और अपने रुप्यों को इस्तमाल करना चाहिए निवेश करते समय विशेस रुप से साबधानी आपको रखनी है किसान वर्द के लिए और जो पशुपालन का काम करते हैं या फिर दूट डेरी का काम करते हैं उनके लिए ये समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है परंतु इस समय आपको अपनी मा की आग्या की अवेला नहीं करनी है इस बात का विशेस रुप से ध्यान रखें सब्ता का मेड़ आपके लिए इतना अच्छा नहीं रहेगा विद्यारती वर्ग को मनवांचित परणाम न मिलने से निराशा उत्प संतान की तरफ से कुछ चिंता बरे समाचार आपको इस समय मिल सकते हैं थोड़ा सा केरफुल रहें इस समय आध्यात्मिक कारियों में आपका मन अधिक लगेगा धर्मकर्म के कारियों में आप मानसिक शान्ती को ढूनने का प्रयास करेंगे सब्ता का एन यनी वीकेंट आप के लिए अच्छा रहने वाला है इस समय स्वासमंदी समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी आपके काम दुरुद कती से संपन होंगे आरतिक इस्तती उननत होगी और कर्च की स्ततियों से भी मुक्ति मिल जाएगी घर में मांगली कारिक्रमों की रूप लेखा भी रखी जाए ब्रशब राशी के जात को कोधन बढ़ाने के लिए शहद सूप और मसूर की दाल का दान करना चाहिए आपका शुबरंग रहेगा क्रीम शुबंग रहेगा दो और शुबदिशा रहेगी उत्तर पूर्वदिशा अब हम आगे बढ़ते और जान लेते हैं मिथुन राशी क आपकी राशी से चंदर माइस वीक तीसरे चौथे और पांचवे भाव में गोचर प्रमन करेंगे सप्ता की शुरुआत आपके लिए बहुत ही अच्छी और धमाकेदार रहने वाली है आपका बल पराकरम पावर सब कुछ बढ़ने वाले हैं सेल्फ कॉंफिडेंस इंक्र आई देंगे महीं सप्ता का मिड़ आते आते समस्यां थोड़ी सी अधिक बढ़ती हुई दिखाई देगी इस समय आपको फाइनेशली बहुत कैरफुल होकर चलना होगा यदि कोई पेपर साइन करने जा रहे हैं तो पहले उन पेपर को पढ़कर ही साइन करें वरना आपके साथ धोका भी हो सकता है यात्रा करते समय सावधानी रखें और वाहन पर खर्चा भी इस समय आपको जेलना पड़ सकता है नए वान की खरिदारी से पर आपको इस समय बचना चाहिए सपता का एंडियानी वीकेंट आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है संतान की तर खाई देगी मितुन राशी के जातकों को धन संपत्ती बढ़ाने के लिए घी फल और दही का दान करना चाहिए आपका शुबरंग रहेगा ग्रे शुबंग रहेगा पांच और शुब दिशा रहेगी दक्षिन पश्यम दिशा अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं करकर आशी का हाल आपकी राशी से चंदर माइस वीग दूसरे तीसरे और चौते भाओं में गोचर प्रमन करेंगे सब्ता की शुरुआत आपके लिए बहुत ही विशेश रहने वाली है इस समय को तुम से सुबसमाचारों की प्राप्ती होगी कोई भी कारिय जो आपके सुनिश्चित है महीं सब्ता का मेड आते आते समस्यां थोड़ी सी बढ़ सकती है आलें की विरोधी समाप्त हो जाएंगे साइफ कॉंफिडेंस बूस्ट अप होगा पर फिर भी यहां पर भी आपको सोच समझ कर निर्ने लेने होंगे क्योंकि निर्ने के नेगेटिव निक लगजीरियस वाहन या फिर लगजीरियस आइटम की खरिदारी कर सकते हैं नए घर का सपना पूरा हो सकता है घर का इंटीरियर बहुत लंबे टाइम से आप करवाना चाहते हैं तो वो डील आज के दिन फाइनल होती हुई यानि सपता के एन में फाइनल होती हुई बंक रहेगा चार और शुब दिखा रहेगी उत्तर पश्यम दिखागा अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं राशी का हाल आपकी राशी से चंदरमा इस वीग आपकी खुद की दूसरे और तीसरे भाव में गोचे प्रह्मन करेंगे चंदरमा जो की सब्ता के प्र पारिवारिक सदस्यों की सला लेकर ही अपने जीवन में कोई भी important decisions लेने चाहिए ताकि वो decisions गलत ना निकले सब्ता काम मिड आते आते समस्याइं बढ़ सकती हैं थोड़ा सा केरफुल रहें इस समय घर के बड़ों का आपको सम्मान पूरा रखना है उनकी आग्या के अवेला बिल्कुल भी ना करें कुटम से कुछ अशुब समाचार मिल सकते हैं धहर्य बनाये रखें और जो रूटीन में काम चल रहे हैं उनी को करने का प्रयास करें अपनी वाणी से किसी को आखत ना करें सब्ता का एंड यानि वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा वर्क प्लेस पर भी अच्छी सफलता है आपके लिए खड़ी दिखाई देगी और इस समय आपको सुब समाचारों की प्राप्ती होगी घर में मांगली कारिक्रमों की शुरुआत हो सकती है सियर राशी के लोगों को धन में व्रदी के लिए सोना, केसर और तामे की वस्तों का दान करना चाहिए आपका शुबरंग रहेगा बैंगनी, शुबंग रहेगा तीन और शुबदिशा रहेगी पूर्वदिशा अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कन्या राशी का हाल, आपकी राशी से चंदर माइस वीग बारवे आपके खुद की राशी और दूसरे भाव में गोचर प्रमन करेंगे, सब ताकी शुरुआत आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट रहने वाली है, इस समय आ सोथ समझ कर डिसीजन लें, सब्ता का मिड आते आते आपकी समस्याएं बढ़ सकती हैं, इस समय बहुत केरफुल रहें, किसी को भी अपनी वानी से आहत ना करें, वर्क प्लेस पर भी सोथ समझ कर डिसीजन लेने होंगे, और इस समय एकता में शक्ती का प्रदर्शन करते आध्यात्मिक कारियों में आपका मन अधिक लगेगा, घर में आप कोई नया वाहन खरीच सकते हैं, और घर की मैलाओं को प्रसन चित करने के लिए उन्हें विकेंड पर कुछ गिफ्ट दिला सकते हैं, कन्या राशी के जातकों को प्लीन पेपर, पसुओं को हरा चारा, आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं तुला राशी का हाल, आपकी राशी से चंदर माइस वीक, ग्यारवे, बारवे और आपकी खुद की राशी में गोचर प्रमन करेंगे, सब्ता की शुरुआत, आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट रहने वाली है, इस समय आकस्मिक तनलाब की परिस्तियां आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगी, अब तक आपने जो मैनत कर रखी है, उसका यतिस्ट पल आप राप्त करते हुए दिखाई देंगे, काम में कुछ नए बदलाब संभव हैं, इस समय नहीं योजनों से आप अच्छा लाब राप्त करत करने से बचे हैं, और कारियों में लापरवाई तो बिल्कुल भी आपको नहीं करनी चाहिए, सब्ता का एंड यानि वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, आपको अपने कुटुम से परिवार से पूरा सपोर्ट मिलेगा, घर के सदस्यों के साथ आप विकेंड पर कहीं बार घूमने जाने का प्लैन बना सकते हैं, तुला राशी के जातकों को धन में व्रदी के लिए घी, फूल, संगीत की सीडी और चांदी की वस्तों का दान करना चाहिए, आपका शुबरंग रहेगा पीच, शुबंक रहेगा सांथ, और सुबदिशा रह इस समय आपके काम दुर्द गती से संपन होंगे, पिता का मांग दर्शन मिलेगा, सरकारी कारियों में आरे बादाएं दूर हो जाएगी, आपको अपने अधिकारियों का साथ और स्योग भरपूर देखने को मिलेगा, योजनों को सही तरीके से आप क्रियानवित करते शत्रों का नाच होगा, आपका वीजन आने का क्लियर होगा, इस समय आप भविश्य को लेकर कुछ नहीं योजनों का क्रियानमेन करेंगे और उनमें कफी ख़त तक आप सफलता भी प्राप्त करते हुए दिखाई देंगे, सामाजी कारिक्रमों में इस समय आपकी भागिद का सपना रखते हैं, तो वो सपना आपका पूरा होता हुआ दिखाई देगा, रश्चिक राशी के जातकों को धन में व्रद्धी के लिए नारंगी रंग की वस्तों है, जूते और सिंदूर का दान करना चाहिए, आपका शुबरंग रहेगा, आसमानी शुबंग रहेगा, चार और शुब दिशा रहेगी, उत्तर पूर्व दिशा, अब हम आगे बढ़ते हैं, और जान लेते हैं धनूराशी का हाल, आपकी राशी से चंद्रमाइस विक, नवम दशम और एका दश, भाव में गोचर प्रमन करेंगे, ये समय आपके लिए भग्य वर्दक रहेगा, सब्ता की शुरुआत में, आप अपने सभी अधूरे पड़े हुए कारियों को दुरुदकती से संपन करेंगे, नहीं कारियों की शुरुआत के लिए भी ये समय अच्छा है, जो यूवक यूतिया नौकरी की तलाश कर रहे हैं, उनकी तलाश खत्म हो जाएगी, हायर एज इस समय आप कुछ विशेश कारियों में बड़ी सफलता प्राप्त कर सकते हैं, सब्ता का मिड आते आते समस्याइं बढ़ सकती हैं, और कॉम्पेडेंट उकर कोई भी जल्द बाची में डिसिसन ना लें, वरना वो डिसिसन आपके लिए नकारात्मक निकल सकते हैं, चात्र को परिणाम सकारात्मक नहीं, नकारात्मक मिलेंगे, इसलिए आप अपने प्रयासों को थोड़ा सा तेज कर दें, इस समय घर में बेहन और वुगा के आगमन से घर का माहुल बहुती हल्दी होता हुँआ दिखाई देगा, सब्ता कायन यानि वीकेंड आपके लिए बहुत राशी के जातकों को स्टील के बरतन, चने की दाल और हल्दी का दान करना चाहिए, आपका शुबरंग रहेगा, स्काई बल्यू शुबंक रहेगा आठ और शुब दिशा रहेगी उत्तर पश्चिम दिशा, अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मकर राशी का हाल, आपकी राशी से चंद्रमाइस विक, आठमे, नमे और दसमे भाव में गोचर प्रवन करेंगे, सब्ता की शुरुआत आपके लिए बहुत टफ और टिपिकल रहेगी, इस समय नहीं कारे की शुरुआत से आपको बचना चाहिए, गुपत शत्रों से साबधान रहें, अपन मिलेगा, सब्ता का मीड आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, इस समय आपके कारियों में एक नहीं जान आप फूखते हुए दिखाई देंगे, बहुत अच्छा कॉंफिडेंस और एक जोज के साथ आप अपने कारियों को करते हुए दिखाई देंगे, इस समय सब्ता का एंड यानि वीकेंड आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, इस समय आपको अपने माता पिता और परिवार का पूरा सपोर्ट देखने को मिलेगा, अगर आप कोई भी ऐसा सजावट से संबंदित काम करते हैं या शुक्र से रिलेटेड काम करते हैं, तो उन कारियों में आपको बड़े ओर्डर इस समय प्राप्त हो सकता हैं, घर में मंगलिक करिक्रमों की भी रूप रिखार रखी जाएगी, मकर राशी के लोगों को धन बढ़ाने के लिए इटों, सिमेंट, जूते और बादाम का दान करना चाहिए, आपका शुब रंग रहे अब हम आगे बढ़ते हैं और जान देते हैं कुमराशी का हाल, आपकी रासी से चंदर माइस वीक, साथवे, आटवे और नमे भाव में गोचर प्रमन करेंगे, सब्ता की शुरुआत आपके लिए बहुत ही अच्छी रहने वाली है, लाइप पार्टनर का, साथ और सयोग आपको भरपूर देखने को मिलेगा, व्यापारी वर कुछ नहीं, योजनों का क्रियान, वेन करेंगे वर्क प्लेस पर भी, आपको कुछ बड़ी अपॉर्चुनिटी इस समय मिलती हुई दिखाई देगी, आपकी कोई प्रिय वस्तू जो बहुत लंबे टाइम से खोई चोटे-चोटे काम लेक होते हुए दिखाई देंगे, आपको बहुत शांती से धहर्य बनाए रखते हुए अपने कारियों को करना है, और कारियों को लिख कर करें ताकि आपके कोई भी काम लेक नहों और उस वज़े से आपको नुकसान की स्ततियां ना देखनी पड़े, इस समय आत्राओं को आपको टालना चाहिए, जानवरों से थोड़ा साथ साथ दान रहें, सब्ता का एंड यानि वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, इस समय आप अपने परिवार के साथ कोई पिकनिक का डिनर का प्लैन बना सकते हैं, गेट टुगेदर के आपके फैमली के साथ आपकी बॉर्णिंग और अधिक बैतर होगी, कुम राशी के लोगों को धन बढ़ाने के लिए सिमेंट, जूते, कपड़े और कंबल का दान करना चाहिए, आपका शुब रंग रहेगा मजेंटा, शुब अंक रहेगा पांच, और शुब दिशा रहे तैमीन राशी का हाल, आपकी राशी से चंदर माइस वीग, छटे, साथवे और आठवे भाव में गोचर प्रमन करेंगे, सब्ता की शुरुआत आपके लिए इतनी अच्छी नहीं है, इस समय आपको बहुत जादा साथान रहकर अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहिए, स्वास समंदी समस्याओं में व्रदी हो सकती है, अपने स्वास का विशेश रूप से ध्यान रखें, इस समय आपको किसी से भी कुछ भी न उधार लेना है, नहीं किसी को उधार देना चाहिए, सब्ता का मेर्ड आपके लिए इतना अच्छा नहीं है, जीवन साथी के साथ तकरार हो सकती है, व्यापार में भी नुकसान की स्थियां देखने को मिल सकती है, बहुत ज़्यादा निवेश करते समय सोच समझ कर आगे बढ़ें, और अपने पार्टनर्शिप में अगर आप काम कर रहें, तो पार्टनर के उपर नजर रखें, और अगर नए काम की शु खद और मंगल में रहेंगी, मीन राशी के जातकों को धन बढ़ाने के लिए तामवी की वस्तुएं, गुलाबी रंग के कपड़े, गुड और रुबी का दान करना चाहिए, आपका शुभरंग रहेगा बादामी, शुभंग रहेगा दो, और शुभ दिशा रहेगी, दक् शुभ दिशा मुस्कुरा ते रहेगे, जै श्री रादे कृष्णा आठ नो, पांच पांच छे, पांच आठ तीन छे, दो